वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों PHP में आज हम सीखेंगे date function को। देखिए date function आपको सीखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि डेट के चार पार्ट्स होते हैं और चारों पार्ट्स को हम अलग-अलग प्रकार से गेट कर सकते हैं। कैसे गेट कर पाएंगे, कौन-कौन से चार पार्ट्स होते हैं, ये प्रैक्टिकली जानते हैं इस वीडियो में, तो इस मन तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। देखो, कोई भी डेट है, आपने इस प्रकार से कोई भी डेट दिखानी है, आप कोई डेट इस तरह दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए एक फंक्शन आता है date function. इसके अंदर एक ही पैरामीटर होता है फॉर्मेट, और फॉर्मेट में हम अलग-अलग कोड डालते हैं। और मैंने आपको बताया कि इसके चार पार्ट होते हैं, ये चार पार्ट में डिवाइड होता है। कौन-कौन से पार्ट में डिवाइड होता है, कैसे कैसे हम फॉर्मेट के अंदर लिखेंगे, तो इसमें चार पार्ट होते हैं। सबसे पहला तो होता है डे, एक मंथ, फिर ईयर और एक होता है वीक। इसके अलावा भी कुछ कोड होते हैं जो हम लास्ट में जानेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं डे के ऊपर। डे को हम तीन प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, सबसे पहले मैंने लिखा इको डेट और यहाँ पे मैं फॉर्मेट के अंदर दे दूँ स्मॉल डी, तो ये हमको करंट डेट दिखाएगा और ये फॉर्मेट में दिखाएगा ज़ीरो वन से थर्टी वन तक के फॉर्मेट में। तो इसको मैं यहाँ पे सेव करा देता हूँ और अपनी फाइल को रन करा लेते हैं। देखो यहाँ पे दिखा रहा है ज़ीरो टू, करंट डेट दिखाएगा। आज डेट है दो तारीख, दो सितंबर दो हज़ार तेईस। तो यहाँ पे दो तारीख ये फॉर्मेट दिखाएगा ज़ीरो दो का फॉर्मेट। और यदि इसके अंदर फॉर्मेट के अंदर हम पास करा दें पैरामीटर स्मॉल जे पास कराते हैं हम यहाँ पे, तो इस स्थिति में भी ये नंबर्स में ही डेट दिखाएगा, लेकिन वो ज़ीरो और टू के फॉर्मेट में नहीं, ओनली टू से थर्टी वन। यदि थर्टी वन का मंथ है तो थर्टी वन, थर्टी का है तो थर्टी तक, यानी कि ज़ीरो नहीं लेगा शुरू में। इसको हम सेव कराते हैं, रिफ्रेश करा लेंगे। देखो यहाँ पे ज़ीरो नहीं आएगा, है ना। दोनों का अंतर देखते हैं। मैं इसी को कॉपी करा लेता हूँ यहाँ से पूरे फंक्शन को, कंट्रोल सी और पेस्ट करा देते हैं। और यहाँ पे तो हम करते हैं स्मॉल डी और अब रन कराते हैं तो देखो दोनों का अंतर। यहाँ पे हमने डी प्रेस किया और यहाँ पे हमने लिखा जे, तो ये इस फॉर्मेट में दिखाता है। एक फॉर्मेट आता है इसका एस। यदि हम इसमें एस पास कराते हैं तो ये डेट को चेंज नहीं कराता, ये उसको एक अलग से फॉर्मेट में दिखा देता है, ये उसको मीनिकल फॉर्मेट बना देता है। जैसे वन, जैसे एक तारीख है तो उसको कर दिया फर्स्ट, दो को कर दिया सेकंड, यानी कि एन डी उसके साथ करेक्टर लगा दिया, थ्री को तीन और आर डी करेक्टर लगा दिया, है ना, इस प्रकार से। तो यदि यहाँ पे मैं जे के साथ एस और दबा लेता हूँ और सेव करा के, बल्कि यहाँ पे नहीं, मैं यहाँ से तो इसको हटाता हूँ और स्मॉल एस नहीं कैपिटल एस आएगा, मैं इसी को कॉपी कराता हूँ कंट्रोल सी और नीचे आके पेस्ट करा दूँ और जे के साथ मैं कैपिटल एस लिखता हूँ, ठीक है। सेव करके अब रिफ्रेश कराते हैं यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे कह रहा है सेकंड, एन डी इसने यहाँ पे जोड़ दिया। यदि थ्री होती, तीन तारीख होती तो ये थ्री और आर डी यहाँ पे लिख लेता, थर्ड हो जाता। तो तीन तो फॉर्मेट लिखने होते हैं डे के। इसी प्रकार मंथ का हम देखना चाहें तो मंथ के लिए यदि हम यहाँ पे पास करें एफ कैपिटल में, तो ये डिस्प्ले कराएगा उस मंथ को फुल नेम के साथ, यानी कि पूरा नाम उसको अल्फ़ाबेट में दिखाएगा। सेव करा के रिफ्रेश करा लेते हैं तो देखो यहाँ पे सितंबर मंथ चल रहा है ये, तो ये पूरा अल्फ़ाबेट में पूरा नाम यहाँ पे दिखाएगा। और यदि हम टाइप करें कैपिटल एम तो ये उस मंथ का नाम अल्फ़ाबेट में तो दिखाएगा, लेकिन शुरू के तीन करेक्टर एस ई पी सितंबर के लिए रिफ्रेश कराते हैं, देखो S E P only display कराएगा। इस प्रकार से हमने मंथ को आउट कराना है या फिर हमने मंथ को नंबर में गेट करना है, तब हम यूज़ करेंगे स्मॉल एम, सेव करके रिफ्रेश करा देंगे। देखो ये ज़ीरो नाइन दिखा रहा है, हमको ज़ीरो नाइन नहीं चाहिए, ओनली नाइन ही यहाँ पे गेट कराना है, तब हम यूज़ करेंगे, कॉपी करा लेता हूँ मैं इसको यहाँ से पहले तो, और यहाँ पे हम करेंगे स्मॉल एन, ठीक है, और रिफ्रेश कर देंगे। देखो यहाँ पे तो चार तरीके से हम यहाँ पे मंथ को डिस्प्ले करा सकते हैं। यदि पूरा नाम चाहिए या तीन करेक्टर चाहिए या हमको ज़ीरो नाइन के फॉर्मेट में चाहिए या ओनली इस फॉर्मेट में चाहिए, तो हम मंथ को चार प्रकार से गेट करा सकते हैं। इसके बाद ईयर आता है, ईयर को हम दो ही फॉर्मेट में ले सकते हैं। किस किस प्रकार से, मैं यहाँ पे दो बार पेस्ट कराता हूँ। ईयर के लिए हम यदि टाइप करें यहाँ पे कैपिटल वाई और एक टाइप कर सकते हैं हम यहाँ पे स्मॉल वाई, तो कैपिटल वाई के अंदर तो पूरा ईयर यहाँ पे आएगा, जैसे 2023, और यदि स्मॉल वाई लिखते हैं तो ये आएगा ओनली 23, ठीक है। सेव करा लिया हमने, रिफ्रेश कराते हैं तो ये देखो यहाँ से हम ईयर को इस प्रकार से भी गेट करा पाते हैं। अब यदि वीक की बात करें तो वीक को भी हम चार प्रकार से फॉर्मेट ले सकते हैं। वीक के कैसे कैसे ले सकते हैं, मैं चारों फॉर्मेट यहाँ पे दिखाता हूँ। चार बार मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करा लूँ। सबसे पहले तो आता है डी करेक्टर। हम यदि यहाँ पे कैपिटल डी प्रेस करें, ध्यान रहे स्मॉल डी से तो डे दिखाएगा जीरो वन टू थर्टी वन इस फॉर्मेट में, और कैपिटल डी से ये वीक दिखाएगा वीक के थ्री करेक्टर्स, जैसे संडे है तो एस यू एन, मंडे है एम ओ एन, इस प्रकार से। और यदि हम लिखें स्मॉल एल तो ये उसका पूरा नाम दिखाएगा, जैसे संडे के लिए S U N D A Y, Monday के लिए M O N D A Y, इस प्रकार से। और यदि हमने नंबर्स में लेना है तब हम यहाँ पे कैपिटल एन भी लिख सकते हैं और स्मॉल डब्ल्यू भी लिख सकते हैं। तो दोनों से ही हम वीक को नंबर्स में देख सकते हैं, लेकिन दोनों का थोड़ा सा फ़र्क है। अगर हम कैपिटल एन लिखेंगे तो ये नंबर्स लेगा मंडे टू संडे, यानी कि मंडे को पहला दिन मानेगा और संडे को सातवां दिन। और यदि हम स्मॉल डब्ल्यू लिखते हैं तो ये संडे टू सैटरडे चलेगा, संडे को फर्स्ट डे मानेगा और सैटरडे को सेवन्थ। तो चारों को हमने यहाँ पे लिख लिया है, सेव करा के चारों फॉर्मेट को प्रिंट कराते हैं। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आ गया हमारा सैटरडे, ये फुल सैटरडे, ये सिक्स्थ डे है, दोनों से सिक्स्थ दिखा रहा है।
अब इनका यूज़ हम पूरी डेट गेट करने के लिए करें तो किस प्रकार से करेंगे, तो मैं एक बार सारे यहाँ से हटा लेता हूँ। और डेट के लिए सबसे पहले तो मान लीजिए हमको डेट किस प्रकार से चाहिए, पहले डे, मंथ और फिर ईयर, या पहले मंथ फिर डे और फिर ईयर, या फिर ब्रिटिश में हमको पहले ईयर फिर मंथ और फिर डे चाहिए, तो हम किसी प्रकार से डेट को गेट कर सकते हैं। तो हम जिस भी फॉर्मेट में डेट को गेट कराना चाह रहे हैं उसको उसी सीक्वेंस में लिख देंगे। तो सबसे पहले हम डे, मंथ और ईयर के सीक्वेंस में निकालते हैं। अब डे हमको कैसे चाहिए, यदि हमको नंबर्स में चाहिए तो हम यहाँ पे स्मॉल डी प्रेस करेंगे, स्लैश लगा देंगे। फिर हमको मंथ चाहिए, मंथ के लिए हम स्मॉल एम टाइप करते हैं, और ईयर के लिए हम पूरा ईयर लेना चाह रहे हैं या फिर लास्ट के दो ही करेक्टर लेना चाह रहे हैं, तो पूरा लेना चाह रहे हैं तो कैपिटल वाई लिख देंगे। बस सेव करा देते हैं और रिफ्रेश करा लेंगे। यहाँ पे दो नौ दो हज़ार तेईस हमारा ये फॉर्मेट आ गया। हम चाहें कि भाई नहीं, हमको यहाँ पे स्लैश नहीं चाहिए, हमको डैश चाहिए, तो हम यहाँ पे डैश भी यूज़ करा सकते हैं। यहाँ पे हम डैश यूज़ कर लेंगे, इधर भी हम डैश यूज़ कर लेंगे। सेव करके फिर से रिफ्रेश करा लेंगे, हम ये फॉर्मेट ले सकते हैं। हम चाहें कि भाई हमको मंथ नंबर्स में नहीं करैक्टर्स में चाहिए, तब इसी को मैं यहाँ से कॉपी कराता हूँ और पेस्ट करा के इस बार हम लिख दें यहाँ पे तो स्मॉल डी लिख देते हैं और एम की जगह हम यूज़ करें कैपिटल एम को, ठीक है। अब सेव करके रिफ्रेश कर लेंगे। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, अब दो सितंबर दो हज़ार तेईस, या फिर हमने ब्रिटिश में लिखना है तो पहले ईयर लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आऊँगा, पहले तो मैं यहाँ पे लिख दूँ वाई, दूसरे नंबर पे हमको चाहिए मंथ, कैपिटल एम ले लेते हैं, फिर हमको चाहिए डे तो डी लिख देंगे, सेव करके रिफ्रेश करा लेंगे तो ब्रिटिश टाइप में हमारे पास डेट आ जाएगी। इसमें चार फॉर्मेट और होते हैं। कौन-कौन से फॉर्मेट होते हैं, जैसे कि मान लीजिए हमने ये देखना है कि ये साल का कौन सा दिन है, यानी कि पूरे साल में 365 डेज होते हैं, तो आज का डे है दो सितंबर, ये इस साल का कौन सा दिन है, उसके लिए हम, मैं पेस्ट कराता हूँ वापस से, हम इधर टाइप कर सकते हैं जेड स्मॉल, सेव करा के रिफ्रेश करा लेंगे तो ये आज का दिन बता देगा। यहाँ पे ये इस साल का आज दो सौ चवालीसवां दिन है दो सितंबर को, ठीक है। इसी प्रकार ये हमने देखना है कि साल का कौन सा वीक है, तब हम यहाँ पे टाइप करेंगे डब्ल्यू, सेव कर लेंगे और रिफ्रेश करा लेंगे। लीजिए थर्टी फाइववां वीक है ये इस साल का। या फिर जो करंट मंथ चल रहा है, जो भी मंथ है ये, उसमें कितने दिन है इस मंथ के, ये सितंबर मंथ है तो इस सितंबर मंथ में कितने दिन होते हैं, उसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे टी स्मॉल लेटर में, सेव करा के रिफ्रेश करा लेंगे तो सितंबर के अंदर थर्टी डेज होते हैं। और ये साल जो है ये लीप ईयर में आता है या लीप ईयर में नहीं आएगा, हमने ये देखना है कि क्या ये लीप ईयर है, तब उसके लिए हम यूज़ करेंगे कैपिटल एल, ठीक है, ये फॉर्मेट हम यहाँ पे यूज़ करा लेंगे, सेव करके रिफ्रेश करा देंगे तो यहाँ पे दिखा रहा है ज़ीरो। यदि लीप ईयर होगा तो वहाँ पे वन दिखाएगा और यदि लीप ईयर नहीं होगा तो ज़ीरो दिखाएगा। तो डेट का कोई भी फॉर्मेट आपने यदि गेट कराना है, किस प्रकार से आप डेट डिस्प्ले कराना चाह रहे हैं, तो उसके लिए हम किस किस तरीके से या क्या-क्या इनपुट दें, ये आपने सीखा। इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो हम जानेंगे टाइम के फॉर्मेट, हम टाइम किस प्रकार से गेट कराएंगे। ओके,
आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।